हेलो व्यूवर्स यह मेरी सासुमा है आज इनके हाथ की आपको एक में रेस्पी दिखाऊंगी यह आज दमालू बनाएंगी आईए शुरू करते हैं अब क्यूंकि यह सारी रेसिपी उनिकी है तो उन्होंने बताया है कि वन टेबल स्पून घी लेना है वैसे में मस्टर्ड अलुमें फ्राइब करती थी लेकिन उन्हें घी की कहा है तो मैंने इसमें वन टेबल स्पून घी डाला है और उसमें आलूओं को कच्छे आलूओं को छील कर फ्राई होने के लिए रखा है जब यह बिलकुल पिंग हो जाएंगे तब तक मैंने फ्राई करूंगी ज्यादा बड़े लग रहे हैं इसलिए कच्छे नहीं रह जाएं तो मैंने बड़े आलूओं के दो-दो पीस कर दिये हैं अब यह सब एक साइच के आलू हो चुके हैं अब इनका कलर चेंज हो गया है तो मैं इने गैस पर से उतार लूँगी वो बता रही है कि अब इने निकाल लेना है तो मैं इने निकाले लेती हूँ उनको उटने बैटने की प्रॉब्लम है तो इसलिए वो बैटकर ही बता रही है और मैं बनाती जा रही हूँ ये तीन बड़ी प्याज थी जिसमें से के मैंने हाफ ले ली है तो ये वन एंड हाफ प्याज छोटी कटी हुई है इसमें दो हरी मिर्च काटकर डाली हुई है इनको मैं उसी घी में फ्राई कर रही हूँ जिसमें मैंने आलू फ्राई किये थे और इसको थोड़ी दिर भूने के बाद इसमें वन टेबिल स्पून पिसा हुआ धनिया डालूंगी वन टेबिल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च इसमें हल्दी नहीं पड़ेगी उन्होंने ये मना किया है तो ये बिना हल्दी के बनेंगे अब इसमें टू टेबिल स्पून दही डाल रही हूँ इसको भी अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है जब ये सारी चीजें अच्छी तरह से भुन जाएंगी तब मैं इसमें उन फ्राईड आलूओं को डाल दूँगी और उसमें पकने के लिए थोड़ा सा पानी डाल कर स्वादा नुसार नमक डाल कर ढख दूँगी ढखने के बाद इसको गैस लो करके 15 मिनट के लिए रख दूँगी इसके बाद इसको खोल कर चेक करना है कि आलू गले हैं या नहीं अगर आलू गल चुके हैं तो हमारी सबजी तयार है अब इसमें थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ा सा हरा धनिया डाल कर सर्व करेंगे ये लीजिए आपके सामने एक स्वादिश्ट और पारम पर एक सबजी तयार है तो एंजोई कीजिए प्लीज सब्सक्राइब कीजिए